नमस्ति दुस आप सभी के स्वागत है आज हम discussion करेंगे Various Types of Loops in PLSQL सबसे पहले मैं आपनों के लिए कवर करूँ for loop के बारे में Declared section में मैंने एक variable define किया iNumber Begin section में हम लिखा for iIn 1.10 PLSQL में जब भी हमे for loop रुसकर ना था हमें देना पड़ता है initial value फिर दो dot और फिर जो भी final value हम देना चाहें फिर loop keyword उचिछ दिस्प्ले करने के लिए debumes output dot put line और फिर हम iKLU को दिस्प्ले करना चाहेंगे और फिर end loop इसी तर से begin का end अब इस program को save कर लेते हैं आप जहां चाहें वहां save कर सकते हैं मैं इसे d drive में save कर लेता हूँ loop one नाम से अब इसे में SQL window में execute कर सकते हैं जिसके में लिखना पढ़ेगा set server out on जिससे की debumes में output dot put line हमें message show कर पाए हमें इस program को get करना पढ़ेगा loop one dot SQL आप देख सकते हैं मैं ones लेके 10 तक numbers बल रहा है अब हम चाहें तो इस loop को reverse कर सकते हैं तो बस उसके में आप लगाना पढ़ेगा reverse keyword आप इस program को फिर से हम get करते हैं और अगर आप देखें तो मैं 10 से लेके one तक के numbers बल रहा है जो अगरे loop हम cover करेंगे वो है while loop again हमने declared section में एक variable define किया i number जिसके मैं default value देता हूँ 1 begin section में हम रिखा while i less equal to 10 loop फिर हमें कुछ message display करना है तो message हमें display कर देते हैं हमें आप आई को increase करना पड़ेगा फिर end loop end में begin का end और यह slash फिर से इस program को सेव कर लेता हूँ loop to ना हम से फिर से हम get करते हैं हम get command का भी use कर सकते है loop to dot sql जब हम get लगाते हैं तब हम coding के listing भी होती है अब हम slash paste करते हैं हम देख रहे हैं अब मैं अपनों के लिए कर रहा हूँ loop end loop इस पर में यूज़ करना पढ़ता है exit when जिससे कि हम loop को terminate कर पाएं तो देखें कैसे की programming करनी है declared section में define क्या i number हम चाहे तो अगिन ऐसे default value दे सकते है default one begin section हमें हम लिखना पढ़ते हैं loop और जो भी हमें message print करना हूँ और i के लिए हमें print करना है हमने i को increase किया 1 से यहाँ पर में लिखना हम पढ़ते हैं exit when और फिर condition तो हम चाहते हैं कि जब i की value greater than 10 हो जाए तो loop exit हो जाए फिर यहाँ पर में देखा end loop और फिर end program तयार इसे save कर लिया जाए इसे में save कर रहा हूँ loop 3 नाम से अगिन इसे हम get करते है और आप देखते हैं और आप देखते हैं तो पेल स्कुल में loops यूज़ कर सकते हैं शुक्रिया